क्यों हो रहा है भारत को बार बार हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग? क्या सच में भारत से हो रही है धर्मनिरपेक्षता खत्म? कर चुके हैं। या साथियों, मैं हूं हितेश और आप देख रहे the think. आज भारत को हम लोकतांत्रिक व्यवस्था से मजबूत करने की बात करते हैं। 75 साल आज़ादी को हो गए हैं, लेकिन भारत आज भी स्वतंत्र राष्ट्र है। इस बात में कहीं ना कहीं संदेह नजर आता है। इस बात को कहीं ना कहीं बोलने के लिए भी सोचना पड़ता है। अगर स्वतंत्र है तो इस बात को हमेशा से क्यों दोहराया जाता है कि भारत को बार-बार हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, जबकि भारत के संविधान ने भारतीय नागरिकों को हमेशा धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र की और स्वतंत्रता की आज़ादी दी है। जब से भारत देश आज़ाद हुआ है तब से इस देश में रहने वाले हर उस व्यक्ति को धर्म की स्वतंत्रता है, धर्म की आज़ादी है। वो अपने हिसाब से इस देश में धर्म के अनुसार प्रचार प्रसार कर सकता है। और इसीलिए इस भारत के संविधान निर्माता डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने कहा था कि भले ही भारत देश बहुसंख्य हिंदू समुदाय के लोगों का देश है, लेकिन भारत के बहुसंख्यक समाज ने यह भी नहीं भूलना चाहिए कि इस देश में विविधता में एकता, मतलब कि हजारों जातियां इस देश में अस्तित्व में है और सभी जाति धर्म के लोग यहाँ पर सिर्फ संविधान के मार्गदर्शन में और संविधान को आदर्श मानते हुए ही इस देश के विचारों को एकजुटता से का जोड़ेंगे और एकजुटता से उसके लिए काम करेंगे। लेकिन सोशल मीडिया पर जिस तरीके से हिंदू राष्ट्र की मांग बढ़ रही है, हिंदू राष्ट्र को हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, यह खबर जो है बड़े ट्रेंडिंग में चल रही है। तो सोचने वाली बात है कि आप अगर हिंदू राष्ट्र बनाने की बात करते हैं तो मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन तमाम हिंदू राष्ट्र बनाने वाले लोगों से, आपने देखा होगा कि हरियाणा में दो मुस्लिम युवकों को घर से निकाल करके जिंदा जला दिया गया। इसके पहले उत्तर प्रदेश में एक पूरे समाज के साथ में, उस समाज के बेटी के साथ में जब बर्बरता होती है, उसके साथ में बलात्कार होता है, तो उस बलात्कार की कंप्लेंट करने वाले उसके पिता को ही घंटों जेल में बिठा दिया जाता है और उसकी दूसरे दिन जेल में संदिग्ध स्थिति में मौत हो जाती है। कैसा हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं आप? इस देश में राजस्थान की घटना पर एक बच्चा जब मटके से पानी पीने जाता है तो उसको सिर्फ मटके को क्यों छुआ इसलिए उसकी टीचर के द्वारा उसकी जान ले ली जाती है। इंद्र मेघवाल नाम का वो बच्चा रहता है। दूसरी घटना उसी राजस्थान से सामने आती है, जितेंद्र मेघवाल इस व्यक्ति का, दलित समुदाय के इस व्यक्ति की मूछ रखने पर हत्या कर दी जाती है। तो क्या इस तरीके का हिंदू राष्ट्र बनाएंगे आप? किस तरीके का हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं आप, जहां पर सिर्फ मुसलमानों का विरोध हो, जहां पर दलितों का उत्पीड़न हो, दलितों को जातियों के नाम पर मारा जाए, आदिवासियों को सिर्फ जंगलों में रखा जाए, इस तरीके का हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं आप?
इस देश में हमेशा से ही भारत के संविधान ने सभी जाति धर्मों के लोगों को जिस तरीके से जोड़ कर रखा है, जिस तरीके से बना करके रखा है, इसको आप भारत रहने दीजिए। ये भारत है और ये अखंड भारत की जो आप मांग कर रहे हैं, तो आपको याद होगा कि सम्राट अशोक के समय में भारत के आसपास जितने भी छोटे बड़े देश हैं, उन छोटे बड़े देशों की सीमा मिला करके अखंड भारत हुआ करता था। उस अखंड भारत की हम बात करते हैं। आप जिस अखंड भारत की बात करते हैं उसमें जातीयता है, उसमें धर्मवाद है, उसमें असमानता है। और इस तरीके का हिंदू राष्ट्र अगर आप बनाना चाहते हैं तो हम लोग ऐसे हिंदू राष्ट्र के विरोध में हैं। आपके ही बहुत बड़े-बड़े नेता लोग बड़े-बड़े स्टेजों से यही बात कहते हैं कि हमें इस देश को हिंदू राष्ट्र बनाना है। जिस संविधान की आप शपथ लेकर के आते हैं, उस संविधान को गाली देकर उसको बदलने की जो भाषा है आप खुद स्वयं करते हैं। लेकिन इस देश में उन तमाम बुद्धिजीवी वर्गों की यह जिम्मेदारी है कि आपके इस सपने को, जो आपने सपना देख रहे हैं कि भारत को हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, इस भारत को भारत रहने देने की जिम्मेदारी आप सभी बुद्धिजीवी वर्गों की है। सोचना पड़ेगा कि इस देश में रहने वाले तमाम S C, S T, O B C समुदाय के जितने भी लोग हैं, जो इस देश में सिर्फ जो इस देश में सिर्फ संविधान के भरोसे जिंदा है या फिर संविधान के भरोसे जिंदगी गुजर बसर कर रहे हैं। इसके पहले जब इस देश में भारतीय संविधान नहीं हुआ करता था तो इसके पहले मुगल आए हुए थे। उसके पहले अगर आप देखेंगे तो पुर्तगालियों का राज था और उसके पहले भी अगर इतिहास में जाएंगे तो ऐसे बड़े-बड़े बहुत से योद्धा थे। विदेशी आक्रमण जब भारत पर हुआ था तो उन्होंने भारत को गुलाम बनाया था। तब भी भारत की संख्या, हिंदू समुदाय की संख्या बहुत ज़्यादा थी। तब तो आप भारत को हिंदू राष्ट्र नहीं बना पाए। आप नहीं चाहते कि इस देश में शेड्यूल कास्ट के लोग, शेड्यूल ट्राइब के लोग, मुस्लिम माइनॉरिटी के लोग आपके साथ में बैठकर खाना खाएं। किस तरीके का हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं आप? हमें ऐसा राष्ट्र चाहिए जो वर्तमान में भारत देश में संविधान के बदौलत चले। इस देश में भारत के संविधान ने अगर किसी एक भी व्यक्ति के हक और अधिकार को मारा होगा तो आप इस बात के लिए सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। जबकि भारत के संविधान ने अगर इस देश के सभी नागरिकों को हक अधिकार दिए हैं और उसके बदौलत आज भारत के लोग हमेशा से ही ब्राह्मण समुदाय के साथ में बैठते हैं, तो ये बात जो है इस देश के तथाकथित सवर्ण मानसिकता के लोगों को यह बात खलती नहीं है। इस बात से उनको डर लगता है कि ये लोग सत्तर साल में संविधान की वजह से आज हमारे साथ में आ गए ना, कहीं ना कहीं ये लोग हम, हमारा अस्तित्व खत्म कर देंगे। लेकिन हम किसी का अस्तित्व खत्म करने की लड़ाई नहीं लड़ते, हम सिर्फ अपने अस्तित्व को बचाने की लड़ाई लड़ते हैं। तमाम इस देश के बहुजनों की यह जिम्मेदारी है कि वो इस देश को जिस तरीके से एक विचारधारा के लोग इसको हिंदुत्व राष्ट्र घोषित करने की बात कर रहे हैं, और दूसरी तरफ बहुजन विचारधारा के लोग इसको भारत बनाने की मांग कर रहे हैं, संविधान के भरोसे इस देश को चलाने की बात कर रहे हैं। तो ये दोहरा संघर्ष इस देश में चलता आया है। तथागत बुद्ध से लेकर के डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर तक के यह समानतावादी आंदोलन अभी तक के चला है और ये हमेशा से ही बाबा साहब के बच्चे इसको चलाते रहेंगे। लेकिन सवाल यह उठता है कि आने वाले समय में अगर आप ऐसे धार्मिक भेदभाव के आधार पर हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, आप ऐसे जातिगत उत्पीड़न जहां पर महिला, महिलाओं की सुरक्षा को लेकर के सवाल उठते हैं, जहां पर दलितों की जो सामाजिक मान्यता है उनको आप ठुकरा देते हैं, उनको दलितों का दलित होने के बाद में उनको मंदिर में प्रवेश नहीं देते हैं, तो इन तमाम अगर घटनाओं के साथ में हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं तो ऐसे हिंदू राष्ट्र की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन सवाल यह भी उठता है कि अगर आप हिंदू राष्ट्र बनाने की संकल्पना रख रहे हैं तो इस देश के संविधान का क्या होगा, इस देश के लोकतंत्र का क्या होगा? क्या जितने भी तथाकथित वर्चस्ववादी लोग हैं, सवर्ण मानसिकता के लोग हैं, क्या इस देश को हिंदू राष्ट्र बनाने में कामयाब हो जाएंगे? रह जाएगा, क्योंकि बाबा साहब अंबेडकर ने ऐसी व्यवस्था बना करके रखी है, ऐसी लोकतांत्रिक व्यवस्था बना करके रखी है जहां पर बहुसंख्यक समुदाय के लोग इस देश की धर्मनिरपेक्षता, इस देश की धर्मनिरपेक्षता को, इस देश की अखंडता को, इस देश की संप्रभुता को बनाए रखने के लिए हमेशा काम कर रहे हैं और वह करते रहेंगे। इस देश के तमाम सिर्फ भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के विचारधारा को मानने वाले लोगों को छोड़कर तमाम इस देश के सभी जाति धर्मों के लोग जो इस देश में संविधान को मानते हैं, जो इस देश में चाहते हैं कि भाईचारा बना रहे, जो इस देश में चाहते हैं कि समानतावादी आंदोलन चले और समानता के साथ में इस देश में सभी का एक दूसरे के साथ में व्यवहार हो, वही लोग इसको भारत रहने की पूरी कोशिश करेंगे। अब यह सवाल बहुत बड़ा है कि हिंदू राष्ट्र की जब बार-बार बात उठती है तो इस देश के तथाकथित जो हिंदू समुदाय से बिलोंग नहीं करते हैं, जो माइनॉरिटी में गिने जाते हैं, जो निचली जातियों में आते हैं, मतलब कि शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब में आते हैं, इन लोगों के लिए सरकार जब हिंदू राष्ट्र बनाएगी तो कौन से प्रावधान रहेगी? क्या उनको देश से भगा देगी? क्या उनको इस देश में रहने के लिए कोई हक अधिकार नहीं देगी? क्या मनुस्मृति के हिसाब से इस देश के संविधान को बाद में चलाया जाएगा, अंगीकृत किया जाएगा? यह सवाल जो है हम आपके लिए छोड़ रहे हैं और आप भी इसका प्रतिक्रियात्मक जवाब दें। कमेंट बॉक्स में इसके लिए आपकी, आपकी प्रतिक्रिया क्या है ज़रूर बताएं। और भारत को अगर भारत रहने देना है तो भारत की लोकतांत्रिक व्यवस्था, भारत की ब्यूरोक्रेसी, भारत की न्याय व्यवस्था और भारत की संसद की जो गरिमा है उसको बनाने वाले लोगों को आपको संसद में, न्यायपालिका में, जुडिशरी में भेजना, जाना बहुत ज़रूरी होगा। साथियों, इस बात को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। बने रहे the thing के साथ में। तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।